गाइज, अगर मिड रेंज सेगमेंट के अंदर सबसे पॉपुलर स्मार्टफोन्स की बात करें तो ये ऑब्वियसली Redmi की नोट सीरीज के अंदर आते हैं दोस्तों, जिसके अंदर के फिलहाल Redmi Note eleven series market में अवेलेबल है और कई सारे स्मार्टफोन आ चुके हैं जिसमें फोर जी भी है और फाइव जी भी हैं और कई तरह के यहाँ पे दस हज़ार रुपये से लेके और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक भी जाते हैं कुछ स्मार्टफोन्स के मॉडल। तो काफ़ी लंबी रेंज थी Redmi Note eleven series की, लेकिन अब टाइम आ गया है इनके Upgrades का, यानी कि Redmi Note twelve series का। जी हाँ दोस्तों, Redmi की Note twelve series जल्दी ही लॉन्च होने वाली है और होपफुली दोस्तों इस महीने के एंड तक चाइना के अंदर आ जाएगी और अगले महीने तक आपको ये ग्लोबल मार्केट में भी देखने को मिल सकती है। तो चलिए जानते हैं यहाँ पे कि Redmi की Note twelve series के अंदर आपको क्या कुछ नया देखने को मिलेगा, क्योंकि काफ़ी सारे लीक्स फिलहाल निकल के आए हैं तो उन्हीं के बारे में बात करेंगे ऑब्वियसली और देखेंगे यहाँ पे कि क्या क्या चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों चैनल पे आए हो पहली बार तो कीजिए सब्सक्राइब और वीडियो अच्छी लगे तो कर दीजिएगा लाइक। तो दोस्तों Redmi की Note twelve series में काफ़ी कुछ आपको नया देखने को मिलेगा यहाँ पे। सबसे पहले तो ऑब्वियसली डिज़ाइन के अंदर चेंजेस किए जाएंगे, लेकिन अभी तक इसके रेंडर या फिर डिज़ाइन की आइडियाज़ सामने नहीं आए हैं कि कैसा डिज़ाइन होगा। लेकिन ये काफ़ी हद तक दोस्तों Xiaomi के थोड़े से एक्सपेंसिव और प्रीमियम स्मार्टफोन से इंस्पायर्ड होगा, तो कुछ इस तरह का डिज़ाइन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इससे मिलता जुलता इसका चीपर वर्जन। और अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे अलग अलग मॉडल्स आएंगे। ऑब्वियसली तीन मॉडल्स की फिलहाल इन्फॉर्मेशन आई है कि ये तो ऑब्वियसली होंगे यहाँ पे, जिसमें Redmi Note twelve होगा, इसका Pro variant होगा और थर्ड होगा यहाँ पे Pro Plus या फिर Pro Max। तो इन तीनों के बारे में चलिए जानते हैं कि क्या कुछ आपको देखने को मिल सकता है इसमें। तो इसमें डिस्प्लेज की अगर बात करें तो टॉप टू मॉडल्स के अंदर तो ऑब्वियसली आपको एमोलेड डिस्प्ले के साथ में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा और यहाँ पे दोस्तों इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट भी आपको मिल जाएगा। लेकिन नॉर्मल वेरिएंट में हो सकता है कि वन ट्वेंटी की बजाय आपको नाइन्टी हर्ट्ज की डिस्प्ले ही दी जाए और एमोलेड पैनल वहाँ पे भी आपको देखने को मिले। तो डिस्प्ले वाइज तो आपको कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगी। और इस बार दोस्तों लीक्स ऐसे हैं कि टेन बिट डिस्प्ले का भी आपको सपोर्ट मिल सकता है प्रो मॉडल्स के अंदर। तो ten bit display, AMOLED panel और one twenty hertz pro models में यही एक्सपेक्टेशन है फिलहाल तक। इसके बाद अगर बैटरी की बात करते हैं तो फाइव थाउजेंड एम ए एच की बैटरी आपको मिलेगी इन स्मार्टफोन्स में, लेकिन यहाँ पे चार्जिंग के अंदर एक बड़ा बूस्ट आएगा। जो चाइना के अंदर वेरिएंट लॉन्च होने वाले हैं उसमें तीनों मॉडल्स में दोस्तों, यानी कि जो नॉर्मल वेरिएंट है सिक्सटी सेवन वोट की चार्जिंग, वहीं पे जो प्रो है वहाँ पे आपको वन ट्वेंटी वोट की, और जो प्रो मैक्स या फिर pro plus है टॉप वेरिएंट उसके अंदर ऐसे लीक्स हैं कि टू हंड्रेड वोट की आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। तो फास्ट चार्जिंग के अंदर भी तीनों ही स्मार्टफोन में आप बिल्कुल सेटिस्फाई रहेंगे और बैटरी का कॉम्बिनेशन भी अच्छा होगा। नेक्स्ट अगर प्रोसेसर्स की बात करते हैं तो ये आपको नए देखने को मिलेंगे as compare to Note eleven series. यहाँ पे इस बार दोस्तों अब तक जो लीक्स आए हैं डायमेंसिटी सीरीज के साथ में जाएंगे ये, यानी कि मीडियाटेक के चिपसेट होंगे इन स्मार्टफोन्स में, जिसमें मीडियाटेक नाइन हंड्रेड सीरीज से लेके Pro के अंदर टेन हंड्रेड सीरीज़ का यानी टेन फिफ्टी या फिर टेन एटी, और वहीं पे जो प्रो मैक्स होगा उसके अंदर भी आपको MediaTek thirteen hundred Dimensity chipset देखने को मिल सकता है, ऐसे लीक्स हैं फिलहाल। बाकी आपको क्या लगता है दोस्तों, स्नैपड्रैगन की तरफ जाना चाहिए या डायमेंसिटी की तरफ, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और एक और चीज़ बता दूं दोस्तों कि जो चाइना में वेरिएंट होंगे उससे डिफरेंट होंगे यहाँ पे ऑब्वियसली इंडिया और ग्लोबल वेरिएंट, तो उसमें काफ़ी सारे चेंजेस होंगे। तो चाइना वालों में ही कुछ ना कुछ चेंज करके यहाँ पे इंडिया में अलग अलग वेरिएंट आपको देखने को मिलेंगे हर बार की तरह। और अगर कैमराज की बात करें तो इसमें भी चेंज होने वाला है, क्योंकि प्राइमरी सेंसर इस बार आपको पचास मेगापिक्सल के देखने को मिलेंगे और ट्रिपल कैमराज होंगे यहाँ पे इन स्मार्टफोन्स में। लेकिन फिलहाल बाकी की इन्फॉर्मेशन नहीं है। उम्मीद करते हैं कि दो दो मेगापिक्सल से छुटकारा मिले, लेकिन उसके चांसेस कम ही हैं। तो मान के चलिए दोस्तों कि मेन सेंसर से आप उम्मीद रखिए यहाँ पे पचास मेगापिक्सल का जो होगा, बाकी वही होंगे। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस मिल जाएगा एट मेगापिक्सल का और बाकी दो दो के या फिर पाँच पाँच मेगापिक्सल के आपको कैमराज मिलेंगे। अभी तक जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों ये लीक्स के बेसिस पे है टोटली। यहाँ पे अभी तक ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है इनमें से किसी भी चीज़ की, लेकिन जो जो लीक्स आते हैं उसमें थोड़े बहुत चेंजेस करके ही आपको स्मार्टफोन मिलते हैं हर बार। तो आप मान के चलिए कि इन्हीं के आसपास यहाँ पे स्पेसिफिकेशन रहेगी इन स्मार्टफोन्स की। और यहाँ पे इंडिया की अगर हम बात करें तो Note twelve की स्टार्टिंग प्राइस बारह हज़ार रुपये के आसपास से स्टार्ट होगी, ऐसी इन्फॉर्मेशन है फिलहाल। और ऑब्वियसली बाकी के स्मार्टफोन आपको बीस हज़ार या फिर उससे ऊपर के प्राइस में भी देखने को मिलेंगे। आपको क्या लगता है दोस्तों कि क्या क्या चेंजेस होने चाहिए, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसके अलावा अगले महीने तक आपको ये स्मार्टफोन मार्केट में मिल जाएंगे, तो जैसे इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन आएगी आपको मिलेगी वीडियो, उसके लिए आप सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.